Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
राजनीति के लिए कहा जाता है कि यहाँ ना तो कोई अस्थायी साथी होता है और ना ही अस्थायी दुश्मन। हालांकि कई ऐसे राजनेताओं के बीच आजीवन दोस्ती रही, मौत ही दोनों दोस्तों को अलग कर पाई थी। लेकिन कुछ राजनेता ऐसे भी हैं जो पहले तो अच्छे दोस्त थे, लेकिन फिर परिस्थितियां ऐसी बनी कि दोनों एक दूसरे के विरोधी बन गए। आइए डालते हैं ऐसे ही चंद नामों पर एक नज़र। बच्चन परिवार और गांधी परिवार के बीच संबंध कितने मधुर हुआ करते थे, ये किसी से छिपा नहीं है। परिवारों के बीच घनिष्ठता के कारण जया बच्चन और सोनिया गांधी भी अच्छी दोस्त बन गई थी। हालांकि राजीव गांधी के निधन के बाद समय और परिस्थिति बदली, दोनों परिवारों के बीच रिश्तों में दरार पड़ गई। इस दरार के साथ जया बच्चन और सोनिया गांधी के रिश्ते भी खराब हो गए। Lalu प्रसाद यादव और Nitish Kumar ने लगभग साथ में ही राजनीति शुरू की थी। दोनों सालों तक दोस्त और सहकर्मी रहे। फिर राजनीति ने दोनों दोस्तों को आमने सामने लाकर खड़ा कर दिया। दोनों के बीच जमकर जुबानी जंग हुई। फिर 2015 में दोनों फिर से दोस्त बन गए, लेकिन ये दोस्ती ज़्यादा दिन नहीं चली और 2017 में दोनों के रिश्ते में फिर से दरार पड़ी। आज दोनों एक दूसरे के विरोध में अपनी आवाज़ बुलंद किए हुए हैं। राहुल गांधी और ज्योतिरादित्य सिंधिया का भी कभी अच्छे दोस्त हुआ करते थे। दोनों के पिता भी अच्छे दोस्त थे, लेकिन 2020 में ज्योतिरादित्य सिंधिया के कांग्रेस छोड़ बीजेपी में जाने के साथ ही इस चर्चित दोस्ती में दरार पड़ गई थी। अब सिंधिया जमकर गांधी परिवार पर निशाना साधते हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal और Kumar Vishwash राजनीति में आने से पहले अच्छे दोस्त थे। दोनों ही अन्ना आंदोलन के चर्चित और महत्वपूर्ण चेहरे थे। Kejriwal ने आम आदमी पार्टी बनाई तब Kumar Vishwash भी संस्थापक सदस्य में थे, लेकिन राजनीति में वैचारिक मतभेदों ने इन दोनों की दोस्ती में दरार डाल दी। अब Kejriwal तो नहीं, लेकिन Kumar Vishwash खुलकर अपने पुराने साथी पर निशाना साधते हैं। इसी फहरिस्त में एक चर्चित जोड़ी और भी है, बसपा के पूर्व सांसद dhanjsyingh और फैजाबाद से समाजवादी पार्टी के बाहुबली पूर्व विधायक अभय सिंह की। धनंजय और अभय लखनऊ विश्वविद्यालय में साथ पढ़ते थे। दोनों साथ ही ठेकेदारी और रंगबाजी किया करते थे। समय बदला और फिर दोनों आमने सामने हो गए। dhanjsyingh तो ये आरोप भी लगा चुके हैं कि अभय सिंह ने उन पर जानलेवा हमला करवाया था, जिसमें वह बाल बाल बच गए थे। न्यूज़ रूम से NewsLIVE की रिपोर्ट।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.